धन्यवाद सत्कुरू, अब हम अपने बहतरीन और थैर्यवान श्रोता समोग के सवालों को लेंगे. एक विनम राग्र है कि अपने सवाल उची आवाज में ना बोलकर माईक पर पूछें और कृपया एक व्यक्ती एक ही सवाल पूछे. कुछ लोगों के पास माईक है, इसलिए आपको अपने लिए माईक देखना होगा. नमस्कार गुरू जी, गुरू जी आपने कहा है कि केवल एक प्रतिशत लोग अपनी प्रतिभा तक पहुँच पाते हैं. आपने हमेशा हमसे कहा है कि हम भीतर की ओर मुणें, तो हम भीतर कैसे मुणें और अपने भीतर हम क्या खोजें? मैं कह रहाओं कि किवल एक प्रतिशत लोग अपनी प्रतिभा तक पहुँच पाते हैं और आप कहते हैं कि हमें इस प्रतिभा के उप्योग के लिए भीतर मुणने की ज़रूरत है हम भीतर कैसे मुणे और हम क्या देखें यहां पर दो चीज़ें आपस में मिल गई हैं मानिविय प्रतिभा को बाहर लाने के लिए आपको बाहरी महौल और भीतरी महौल दोनों की ज़रूरत है भीतरी महौल केवल यह है कि आपको सहज होना होगा जीवन में आपको पूरी तरह से आराम से रहना होगा जादा तर लोग हर्जमें हो कि आपा धापी में लगे हैं आपको सहज होना होगा सहज होने का अर्थ है किसी ने मुझसे कॉलेज में पूछा हमें कैसे पता चलेगा कि हम सहज हैं योग के इंद्र में हम एक कोबरा टेस्ट करते हैं आप इस बारे में पहले से जानते हैं इस बारे में आप पहले से जानते हैं उन में से कुछ जानते हैं देखिए अधिकांश विशेले जीव ऐसे होते हैं विशेश रूप से कोबरा ऐसे होते हैं और मधुमक्यां ऐसी होती हैं और यहां तक की मकडियां भी ऐसी ही होती हैं, वे आपको देखते नहीं हैं, जादा सुनते भी नहीं हैं, कोबरा तो पूरे बहरे होते हैं, साप जादा तर बहरे होते हैं, वे कुछ भी सुन नहीं सकते, लेकिन वे आपके शरीर का रसायन महसूस करते हैं, अगर आप जंगल तो दिखाई थी जिसमें मैंने एक कोब्रा को अपने हाथ में उठाया है, सिर से पकड़ कर नहीं, बस ऐसे ही, वो पालतू साप नहीं, एक जंगली साप है, ठीक है, वो हमारे साथ दो दिनों तक रहा, फिर पहाडों में छोड़ा है, वहां आया था, इसलिए पकड़ लिया, तो अगर किंग कोब्रा आपको डस ले, तो आपके पास 20-40 मिनट का जीवन बाकी रहेगा, उसके पास एक हाथी को मारने जितना विश होता है, ठीक है, वो किंग कोब्रा, जिसे आपने देखा वो लगबग 13 फिट का है, उसके पास किसी हाथी को मारने के लिए पर्याप्त विश है, लेकिन मैंने उसको ऐसे पकड़ रखा है, वो बस वही है, क्योंकि वो केवल आपके शरीर के रसायन को महसूस करता है, अगर आप उसे थोड़ी भी चिंता दिखाते हैं, तो वो आपको लपक लेगा, क्योंकि उसे खत्रे का हिसास होता है, आपकी चिंता उसके ल प्रतिभा को बाहर लाने की अनुमती देंगी या नहीं? जब आपके पास काफी कटर सामाजिक बनावट होती है, जब आपके आजपास काफी कटर धर्म होते हैं, तो वे आपकी अपनी प्रतिभा को बाहर लाने की अनुमती नहीं देते, वो ये पक्का करेंगे कि आप उनके द्वारा बनाए नियमों से बंधे रहें तो एक सामाजिक महौल और एक भीत्री महौल ये बनाना महत्वपूर्ण है मुझे लगता है कि आज आप अपने आसपास की किसी भी तरह की कटर परिस्थिती या दबाव वाली परिस्थितियों से भाग सकते हैं आप उस जगे को छोड़ सकते हैं 100-200 साल पहले किसी इस्तान को ऐसे छोड़ना संभव नहीं था लेकिन आज अगर आपको ऐसी परिस्थिती मिले जो आपके जीने के तरीके के लिए बिल्कुल सहाइक न हो तो आप उस जगे को छोड़ सकते हैं और कहीं और जा सकते हैं है न? यह यह अतित में संभव नहीं था लेकिन आज आप सहज तो होना चाहते हैं पर आप में से काफी लोग ध्यान की कमी और अपने तनाव को एक योगता के तौर पर देखते हैं मुझे स्ट्रेस है, मुझे स्ट्रेस है, क्या ये किसी तरह की काबलियत है? ये काफी हद तक ऐसा हो गया है, विशेश रूप से मैनेजमेंट छेत्र में अगर आप CEO हैं, तो आपको कम से कम अलसर होना चाहिए वरना आप एक अच्छे CEO नहीं हैं, आप कड़ी मेहनत नहीं कर रहे हैं अपने सिस्टम को संभाल नहीं पा रहे हैं, आपको अपने शरीर को संभालना, अपने शरीर के रसायन को संभालना, विचारों और भावनाओं को संभालना नहीं आता है और आप बोल रहे हैं कि ये किसी और वज़े से हो रहा है नहीं, बाहर की परिस्थिती लोग उस तरह से बनाएंगे जिस तरह से वे जीवन को जानते हैं भीतरी परिस्थिती को वैसी बनाना जैसी आप चाहते हैं ये आपका काम है है न दुनिया में हर चीज सौ प्रतिशत आपके तरीके से नहीं होगी, कभी भी नहीं लेकिन कम से कम इस एक व्यक्ति को आपकी इच्छा नुसार चलना चाहिए, है न इस से में ये व्यक्ति आपकी इच्छा के हिसाब से नहीं चल रहा है, ये एक बड़ी समस्या है मैं आज इहां इसलिए आया हूँ कि आपकी खुशाली के लिए साधन और टेक्नॉलोजी प्रदान कर सकूं जिससे कि कम से कम आप अपने भीतर वैसे बने जैसा आप होना चाहते हैं अगर आपके पास चोईस होती कि आप अपने भीतर कैसा होना चाहते हैं तो आप क्या चुनेंगे, खुश होना या दुखी होना? आपको अभी बताना होगा, मैं आशिरवाद देने वाला हूँ. आप खुद के लिए क्या चाहते हैं, ये बिल्कुल साफ है, है न? यदि खुश होने या दुखी होने के बीच चुनना हो, तो आप खुश होना चुननेंगे, आप अपने पडोसी के लिए जो चाहेंगे, उस पर बहस की जा सकती है. लेकिन आप अपने लिए जो चाहते हैं, वो सौ प्रतिशत स्पष्ट है. सहेज होने की बात करें, तो उसके अनेक तरीके हैं. लोगों से ये सवाल पूछा जा सकता है, वे बोलेंगे सहेज होने का आर्थ है, शान्ती. एक बार ऐसा हुआ, क्या मैं चुटकुला सुना सकता हूँ? एक चुटकुला चलेगा? क्योंकि यहां बहुत सारे लोग इतने गंभीर दिख रहे हैं. क्या जेन्यू में चुटकुले चलते हैं या केवल गंभीरता? हलो? हर समय चुटकुले. ठीक है. तो शंकरन पिल्लाई एक आकरामक पती था. वो हमेशा अपनी पत्नी को परिशान करता था, कभी पीटता था, कभी यौन प्रताडना देता था, कभी गालियां देता था, हर रोज ये सब करता था. लेकिन उसकी पत्नी हमेशा बहुत शान्त रहती थी, एकदम शान्त. एक दिन वो उस पर चिलाया, लेकिन वो एकदम शान्त रही फिर उसने पूछा, तुम ये कैसे करती हो मैं तुमको गालियां दे रहा हूँ हर रोज कुछ बुरा कहता हूँ कभी-कभी मैं तुमसे बुरा वैवहार करता हूँ लेकिन मैंने तुम को कभी भी गुसे में नहीं देखा, तुम हमेशा शांत रहती हो, तुम ये कैसे करती हो, उसने कहा मैं टौलेट साफ करती हो, क्या, मैं तुमको गालियां देता हूं तुम टौलेट साफ करती हो, उसने कहा हाँ, यदि तुम मुझको गाली देते हो तो मैं टॉलेट साफ करती हूं, जब मैं तुमको पीटू तो उसने कहा, मैं दो टॉलेट साफ करूँगी अगर मैं तुमको यौन प्रताडना दू तो उसने कहा, मैं घर के सारे टॉलेट साफ करूँगी उसने पूछा लेकिन टॉलेट साफ करना तुमको शांत कैसे रखता है वो बोली मैं तुम्हारा टूथ ब्रश इस्तमाल करती हूँ तो इसे संभालने के कई तरीके हैं